नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। नंबर एक, सुबह उठते ही पानी पिए। सुबह उठते ही एक गिलास पानी पिए, इससे चेहरे की चमक बढ़ती है। हमारे पानी हमारे शरीर के अंदर की गंदगी को बाहर निकालता है और शरीर में नई कोशिकाओं का निर्माण करता है। आप एक कप पानी में एक नींबू और एक चम्मच शहद भी मिला सकते हैं, इससे चेहरे की चमक बढ़ती है। नंबर दो, उत्तम आहार का होना जरूरी। खूबसूरत चेहरे के लिए आपको सेहतमंद आहार लेना चाहिए। ऐसे आहार जिसमें विटामिन बी, सी, ई और के की प्रचुर मात्रा हो। ये सब विटामिन आपकी त्वचा को चमक चमकाने में मदद करती है। विटामिन बी त्वचा, नाखून और बालों के अंदर होता है। यह दलिया, अंडा, चावल और केले आदि में विटामिन बी पाया जाता है। विटामिन सी आपकी त्वचा को कैंसर से बचाता है। यह खट्टे फलों से मिलता है। नींबू, संतरे, कीनू, अंगूर, गोभी और हरे पत्तेदार सब्जियों में विटामिन सी पाया जाता है। विटामिन ई आपकी त्वचा को सूरज की हानिकारक किरणों से बचाता है। यह जैतून, पालक, ड्राई फ्रूट, नट्स, बीज और वनस्पति तेलों में विटामिन ई पाया जाता है। विटामिन ए त्वचा की कोशिकाओं को रिपेयर करता है। यह फलों और सब्जी में भरपूर मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है। विटामिन ए आँखों के निचले हिस्से स्किन में काले दाग के घेरे को दूर करने में मदद करता है। हरी पत्तेदार साग सब्जी, डेयरी उत्पाद और मीट में विटामिन के पाया जाता है। नंबर तीन, अधिक दूध का सेवन। आपको अपने आहार में सब्जी या ड्राई फ्रूट, चावल, अंडे और आदि शामिल करना चाहिए। इसके साथ ही आपको दूध का सेवन भी अधिक करना चाहिए, इससे आपके चेहरे को चमक मिलती है। नंबर चार, सोने से पहले करें चेहरे की मालिश। मालिश करना त्वचा के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है, क्योंकि इससे ब्लड सर्कुलेशन तेज होता है और त्वचा पर नेचुरल ग्लो आता है। आप पंद्रह दिनों तक हर रात सोने से पहले चेहरे पर तेल की मालिश जरूर करें। फेस मसाज करने के लिए आप शुद्ध नारियल तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। नारियल तेल आपकी स्किन सेल्स को रिपेयर करने और त्वचा को मुलायम व नमीदार बनाने में मदद करता है। नंबर पाँच, बेसन और दही। बेसन और दही दोनों ही स्किन के लिए काफ़ी बेनिफिशियल और त्वचा को निखारने में मदद करते हैं। आप इस मास्क को चेहरे के अलावा हाथों पर भी लगा सकते हैं। ग्लोइंग स्किन देने वाले इस फेस पैक के लिए पाँच चम्मच बेसन, तीन चम्मच दही और एक चम्मच शहद मिलाकर पेस्ट बना लें और इसे चेहरे पर लगाएँ। पंद्रह मिनट सूख जाने के बाद ठंडे पानी से चेहरा धो लें। आप पंद्रह दिन में तीन बार इस ग्लोइंग स्किन मास्क का इस्तेमाल करें। नंबर छः, साबुन का प्रयोग न करें। साबुन आपकी त्वचा को शुष्क बना सकता है और आपकी त्वचा की चमक को कम कर सकता है। साबुन में मौजूद तत्व आपकी त्वचा के लिए हानिकारक हो सकते हैं, इसलिए आपको इसके इस्तेमाल से बचना चाहिए। अगर आप अपनी त्वचा को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो साबुन की जगह घरेलू चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। बाज़ार में कुछ नेचुरल फेस वॉश भी मिलते हैं जो आपकी त्वचा को रूखा और बेजान नहीं बनाते हैं। आप जो भी फेस प्रोडक्ट इस्तेमाल करते, सुनिश्चित करें कि यह आपकी त्वचा के प्रकार के अनुभव हो। नंबर सात, अखरोट। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है जो कि स्किन के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। इसके अलावा आप इसके तेल से अपनी त्वचा की मसाज भी कर सकते हैं। इससे आप जवान दिखने लगेंगी। नंबर आठ, एलोवेरा। चेहरे पर चमक लाने के लिए यानी ग्लोइंग स्किन पाने के लिए एलोवेरा का भी सहारा ले सकते हैं। एलोवेरा की पत्ती का जेल निकाल कर चेहरे पर लगाएँ और सूखने के बाद चेहरे को ठंडे पानी से धो दे। रोज़ाना एक बार ऐसा करें और फिर देखिए कि चंद दिनों में ही आपकी स्किन किस तरह ग्लो करेगी। नंबर नौ, ज़्यादा क्रीम ना लगाएँ। अपनी त्वचा को दिन में दो से तीन बार ज़रूर धोइए, साथ ही स्किन पर ज़्यादा क्रीम ना लगाएँ, इससे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली नज़र आएगी। नंबर दस, सप्ताह में दो बार स्क्रबिंग करें। स्किन को सप्ताह में दो बार स्क्रब ज़रूर करें, इससे आपके चेहरे की डेड स्किन सेल बाहर निकल जाती है, साथ ही एके की शिकायत भी ख़त्म हो जाती है। बहुत ज़्यादा सख्त हाथों से अपनी स्किन को ना रगड़े, इससे त्वचा का प्राकृतिक तेल ख़त्म हो जाता है। नंबर ग्यारह, जैविक भोजन, organic food. Glowing skin tips में यह तरीका सबसे पहले आता है। आपकी स्क्रब के लिए अच्छा होगी कि आप ऑर्गेनिक फूड का सेवन ही करें। खूब सारा पानी पीजिए, जिनसे आपके शरीर की सारी गंदगी बाहर निकल जाएँगी और आपकी स्किन चमकदार और निखर जाएगा।
नंबर बारह, जीवन भर युवा बने रहे। हमें जीवन की यात्रा में चेहरे पर पड़ने वाली झुर्रियाँ और सफ़ेद होते बालों के साथ ही प्रसन्न रहना चाहिए। सामान्यतः सुंदर दिखने का अर्थ नौजवान दिखना और घटनाओं के प्रति हमारा नया हर्षिकोण होता है, लेकिन रहस्य की बात यह है कि यदि आप नौजवान महसूस करते हैं तो आप नौजवान दिखते हैं। ध्यान करने से उम्र बढ़ने की प्रक्रिया धीमी हो जाती है और आप नौजवान एवं तरोताज़ा हो जाते हैं। तो आगे बढ़िए और हृदय से 18 वर्ष का नौजवान बने रहिए। नंबर तेरह, मॉइस्चराइज़र ज़रूर करें। रूखी त्वचा आपकी त्वचा को बेजान बना देती है और यह आपके चेहरे की चमक को छुपा देती है। अपनी त्वचा को स्वस्थ और तरोताज़ा बनाए रखने के लिए आपको हर रात सोने से पहले इसे मॉइस्चराइज करना चाहिए। नंबर चौदह, अच्छी नींद लें। जब आप पर्याप्त नींद नहीं लेंगे तो आपकी त्वचा थकी हुई और अस्वस्थ दिखेगी। अगर आप भरपूर नींद लेते हैं तो चेहरे पर एक अलग ही निखार नजर आता है। नंबर पंद्रह, नियमित रूप से सफाई सबसे ज़रूरी बात जो समझने वाली है कि चेहरे पर ग्लो या रंगत तभी दिखेगी जब चेहरे की नियमित रूप से सफाई की जाएगी। इसलिए रोज़ाना चेहरे को ठंडे पानी से कई बार धोएं, अच्छे फेस वॉश लगाएं और हफ्ते में कम से कम दो बार स्क्रब ज़रूर लगाएं। दोस्तों, आज की जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।